Hey everyone, welcome to Story Bee. तो जो भी लड़कियां ये वीडियो देख रही है, पहले तो आंसर this कि किस किस को वो परफेक्ट TINY WAIST चाहिए। And have you ever been in a situation जहाँ तुम मज़े से रेस्टोरेंट में खाना खा रहे हो एंड खाना ख़त्म करने के बाद किसी तुम्हारे दोस्त ने ये बोला होगा कि अरे तेरा पेट बाहर निकल गया। लाइक I don't understand ऐसे सवाल हमें क्यों पूछे जाते हैं। We are also humans and her time हमारा पेट फ्लैट नहीं रहता, हमारी कमर पतली नहीं होती। सोचो ये सेंचुरी में भी लोग इतने ऑब्सेस्ड है विद TINY WAIST कि गाने भी उसके अराउंड बना लेते हैं।
पतली कमर मटका के।
तो अभी अगर ये हाल है तो जस्ट थिंक कि कुछ सेंचुरीज पहले तो लड़कियों के कमर पे कितना डिस्कशन होता होगा। And that is fact also, ये होता था। पतला कमर पाने के चक्कर में लड़कियों ने अपनी जान भी गंवा दी है। तो हम बात कर रहे हैं victorian era की, जहाँ सारी लेडीज को एलिगेंटली बैठना, उठना, चलना पड़ता। एंड तैयार होते वक्त ये लड़कियों की माँ उन्हें एक ऐसे पीस ऑफ क्लोथ में डालती जो इतना टाइट बांधा जाता कि it was painful. और वो पीस ऑफ क्लोथ का नाम है Corset. Corset एंशिएंट वक्त से यूज हो रहा है, लाइक फिफ्टीन सेंचुरी से। पर उस जमाने के Corset काफ़ी हार्श होते थे। बट रॉक्सी एन कैपलिन करके एक लेडी लंदन में रहती थी जिसने 1839 के साल में Corset इंडस्ट्री में बदलाव लाया। She started designing beautiful corsets and instead of using harsh material, she started making it out of soft fabric. And जिस भी लड़की को अपना कमर पतला करना होता वो अकॉर्डिंगली Corset को बैक साइड से एक लेस की मदद से टाइट या लूज कर सकती थी। रॉक्सी इस वजह से इतनी पॉपुलर हुई कि उसे Corset इन्वेंटर के नाम से जाना गया। एंड 1839 के वक्त यूनाइटेड किंगडम की queen victoria थी। कहा जाता है कि तभी लड़के उसी लड़की को ज़्यादा अट्रैक्टिव मानते जिस लड़की का वेस्ट टाइनी होता। तो सूटर्स यानी कि शादी के लिए हस्बैंड ढूंढने का प्रोग्राम जब भी यूके में होता तो वो प्रोग्राम के शुरू होने के कुछ दिन पहले से ही वहाँ की लेडीज़ खाना पीना कम कर देती एंड कपड़े पहनने के पहले Corset पहनती जिसे इतना टाइटली बांधा जाता कि सांस लेना भी मुश्किल होता। अल्टीमेटली फिर वो अपना TINY WAIST को लेके वो प्रोग्राम में जाती टू फाइंड हर सूटर। ये Corset इतना टाइट होता कि कई बार तो सांस लेने में तकलीफ होने की वजह से ऑक्सीजन लेवल ड्रॉप हो जाता उनके बॉडी में एंड लड़कियां चक्कर आके गिर जाती। कुछ लड़कियों के तो इंटरनल ऑर्गन्स का भी पोजीशन शिफ्ट हो गया क्योंकि जितना स्पेस चाहिए होता है इंटेस्टाइन वगैरह को उसे तो इन लोग Corset की मदद से टाइट कर लेते हैं एंड पैक करते। कुछ लड़कियों ने अपने रिब्स को भी इस पागलपन के चलते डैमेज कर दिया था एंड अल्टीमेटली कईयों ने ये Corset प्रैक्टिस के पीछे लग के अपनी जान भी गंवा दी। Talk about insanity. But ये पागलपन के बीच में ऐसी भी कुछ फीमेल्स थी who were against this. They were against corset and tight lacing culture. इस वजह से कई फीमेल्स सामने आई एंड उन्होंने लेटर्स लिखना शुरू किया पब्लिकेशंस को एंड इस तरह अपना वॉइस रेज किया। ये लेटर्स फिर न्यूज़पेपर में छापे गए एंड जब दूसरी फीमेल्स ने इसे पढ़ा तो कुछ इससे खुश हुई पर कुछ कहने लगी कि Corset बॉडी को अट्रैक्टिव बनाता है एंड इसमें कुछ गलत नहीं है। जिसके बाद वो सारी फीमेल्स जो Corset के सपोर्ट में थी वो भी प्रिंटिंग प्रेस वालों को लेटर्स लिखने लगी, सेइंग कि दैट हर माँ का ये ड्यूटी है कि वो उसकी डॉटर को Corset पहनाए क्योंकि that is being lady like. दोनों साइड की फीमेल्स ने Corset पे चर्चा की, जिसके बाद डॉक्टर्स भी इस कंट्रोवर्सी का पार्ट बने। उन्होंने सोचा कि they have to stop this culture because क्योंकि वो डॉक्टर्स थे तो उन्हें पता था कि टाइट लेसिंग की वजह से फीमेल्स को कितना मेडिकल कंडीशंस हो सकता है।
इस वजह से दे मेड एवरीवन अवेयर कि कैसे corset is slowly killing them. But आज तक किसी फीमेल ने किसकी सुनी है? The most adamant creature of all time. तो वही हुआ, कुछ फीमेल्स ने अपनी जिद कभी छोड़ी नहीं, पर इवेंचुअली जो जो इसके अगेंस्ट थे उन्होंने खुद Corset पहनना बंद किया एंड अपनी बेटियों को भी Corset पहनने से रोका। एंड धीरे धीरे जैसे मेडिकल साइंस ने प्रोग्रेस किया, पीपल बिकेम मोर अवेयर कि कितना हॉरिफाइंग ये क्लोथिंग आइटम हो सकता है। देन 1895 का साल आते आते एक्सरे मशीन्स भी आ गए थे, जिस वजह से अभी डॉक्टर्स एविडेंस के साथ corsets के डिसएडवांटेजेस के बारे में लोगों को बताने लगे। पर वी ऑल नो कि कितना भी समझा लो, बट एंड में some people will only hear what they want to, तो दे डिड दैट ओनली। कुछ designers kept on marketing corsets even after knowing कि how harmful it is. And Victorian era जो है ना वो काफ़ी चीज़ों के लिए इनफेमस है, and corset controversy is one of those infamous things. अभी ये Corset स्टाइल जो बीच में चला गया था इज अगेन इन। हाँ, पहले जैसा टाइट लेसिंग नहीं किया जाता, पर हैव यू सीन किम कार्दाशियन का दिस मेट गाला आउटफिट? जब वो ये आउटफिट का ट्रायल भी कर रही थी ना, तब भी she was सेइंग कि मुझे मेरा वेस्ट टाइनी चाहिए, जितना हो सके उतना इस ड्रेस को टाइट बनाओ। Like some celebrities still think it is stylish to have snatch waist. And in a way I feel we are going back in time and again making the same mistakes. शायद कुछ सेंचुरीज डाउन द लाइन शादी डॉट कॉम में नया सवाल पूछा जाएगा कि what is your waist size, tinier the waist the more chances of getting a handsome suitor. ये एडवर्टाइजमेंट भी आने लगेगा। मजाक लग रहा होगा पर victorian era कुछ ज़्यादा पुराना एरा नहीं है, जस्ट अभी अभी ये सब हुआ है। एंड हिस्ट्री रिपीट्स इटसेल्फ अगर हम अपनी गलतियों से नहीं सीखते तो। सो यहाँ that's it. Do let me know आप में से कितनों के वार्डरोब में Corset का क्लोथिंग पीस है। And there is nothing wrong in wearing corset which is just used as belt, but वो एक्सटेंसिव फोर्स यूज करके टाइट लेसिंग करना is really wrong. And if you want you can follow us on Instagram, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक एंड शेयर करें और ऐसे और अपडेट्स के लिए चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करें। Thank you.